Hello friends, welcome to our channel. Please subscribe my channel for more videos and click the bell icons for more update. भारतीय मार्केट में जगह बनाने के लिए WWE ने जिंदर महल को मेन स्टोरीलाइन में लाया गया। इसके साथ ही उन्हें WWE चैंपियन बेल्ट भी दी गई, पर अफसोस कंपनी को इसका फायदा नहीं हुआ। उल्टा पड़ा दाव। कंपनी ने यह सोचकर जिंदर महल पर दाव लगाया था कि वे कंपनी की प्रॉफिट बढ़ाने में मदद करेंगे, पर जिंदर महल इस मिशन में सफल ना हो पाए। कंपनी को फायदे की उम्मीद थी पर ऐसा हो ना सका। उल्टा कंपनी को कुछ सेक्टर में घाटा तक हो गया। WWE अधिकारियों का कहना था कि उन्हें चैंपियन इसलिए बनाया गया था कि वे कंपनी का इंडियन मार्केट में फायदा करा सके, पर वे कंपनी की इस उम्मीद पर खरे नहीं उतर पाए। कंपनी के बड़े अधिकारियों का कहना है कि कंपनी के घाटे के पीछे कहीं ना कहीं जिंदर महल का ही हाथ है और अब इस घाटे का असर भी दिख रहा है। कंपनी ने कई तरह से ट्रेवल अलाउंस कम कर दिए हैं। इसके साथ साथ कई तरह के अलग चीज और में कटौती भी की है। हद तो तब हो गई जब कंपनी को एक लाइव शो ही कैंसिल करना पड़ा। कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया है कि उनकी जल्द से जल्द इस टाइटल से छुट्टी हो सकती है। ये दावा तब और शर्मनाक लगता है जब कंपनी जिंदर महल को आसानी से मैच नहीं हारने देना चाहती है, बल्कि उन्हें तगड़े फाइट के साथ मुकाबला करवा के उन्हें बड़े ही बेइज्जती से निकालने की प्लानिंग कर रही है। I hope you enjoyed the video, so please don't forget to share and like. Thank you.